Chhattisgarh के Narayanpur जिले में पुलिस और नक्सली के बीच मुठभेड़ हुई, जिसमें आठ नक्सलियों को सुरक्षा बलों ने ढेर कर दिया। मिली जानकारी के अनुसार इस महीने के बारह तारीख को जिले के अजूबमाड़ क्षेत्र में स्थित कुतुल, फरसबेड़ा और कोडता मेटा गांव में naxal विरोधी अभियान शुरू किया गया था। रिपोर्ट की माने तो आज सुबह अजूबमाड़ के जंगल में उस समय गोलीबारी शुरू की गई, जब चार जिलों Narayanpur, कांते, दंतेवाड़ा और कोडा गांव की सुरक्षा कर्मी की एक संयुक्त टीम naxal विरोधी अभियान पर निकली थी। बता दें कि बस्तर के अजूबमाड़ में ऑपरेशन के लिए सुरक्षा बलों ने दो दिन रुककर नक्सलियों से मुठभेड़ करने का फैसला किया और ऑपरेशन लॉन्च किया। बताया गया कि बस्तर के अजूबमाड़ के जिस इलाके में मुठभेड़ जारी है वह घने जंगलों और पहाड़ों से घिरा हुआ है। जवान पूरे इलाके को घेरे हुए हैं और इस बीच यह मुठभेड़ हुई जहां एक जवान शहीद हो गया है। इसी क्रम में यह खबर है कि दो अन्य जवान भी घायल हो गए हैं और घायलों को जंगल से बाहर निकालने की कोशिश की जा रही है। इस क्षेत्र में रुक रुक कर गोलीबारी हो रही है। इसका एक ही अर्थ है कि क्षेत्र में अभी तलाश अभियान जारी है। इस मामले को लेकर Chattisgarh के सीएम विष्णुदेव ने कहा कि यदि नक्सली गोली की भाषा समझेंगे तो हम उनकी ही भाषा में उन्हें जवाब देंगे, लेकिन हमारे क्षेत्र से नक्सलवाद को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। वहीं सरकार नक्सलवादियों के आत्मसमर्पण के लिए भी तैयार है। आंकड़ों की बात करें तो पिछले पांच महीने में Chattisgarh में सुरक्षा बलों के साथ अलग अलग मुठभेड़ में एक सौ दस से भी ज्यादा नक्सली मारे जा चुके हैं। दस मई को बीजापुर जिले में सुरक्षा बलों के साथ हुई मुठभेड़ में बारह नक्सली मारे गए थे। वहीं तीस अप्रैल को Narayanpur और कांकेर जिले की सीमा पर सुरक्षा बलों के साथ हुई मुठभेड़ में तीन महिलाएं और दस नक्सली मारे गए थे।